Hi friends, welcome to mydvija. ये कौन है पता है? मायरा। मायरा के सिर का टेम्परेचर बहुत गर्म है। उसके पापा ने मुझे पूछा, मायरा को बुखार नहीं है, मायरा का बॉडी टेम्परेचर तो नॉर्मल है, तो सिर्फ सिर गर्म क्यों रहता है, सिर्फ सिर के ऊपर पसीना क्यों आता है? और रिसेंटली वो लोग एक होटल में गए थे, वहाँ पे एसी चालू था, फिर भी सिर के आसपास का एरिया गीला हो चुका था। क्या ये क्वेश्चन आपको भी है? चलिए इस पर्टिकुलर वीडियो में इस क्वेश्चन का जवाब देते हैं कि बच्चों का सिर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से गर्म क्यों होता है।
सबसे मेजर वजह जिसकी वजह से बच्चे का हेड का जो टेम्परेचर है वो बाकी बॉडी टेम्परेचर से थोड़ा सा वार्म रहता है, बिकॉज बच्चे का थर्मोरेगुलेटरी सिस्टम बॉडी में अब तक सेट नहीं है। बहुत हेवी वर्ड हो गया ना, थर्मोरेगुलेटरी सिस्टम मतलब आपकी बॉडी में, मेरी भी, हर इंसान की बॉडी में एक सिस्टम होता है जो काम करता है कि बॉडी के अंदर का टेम्परेचर नॉर्मल रहे। सो अप्रॉक्सीमेटली 37 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हमारा बॉडी का टेम्परेचर रहता है और वो नॉर्मल रखने का काम ये सिस्टम करती है। कैसे? जैसे अगर आप लोग बहुत गर्मी में चले जाओगे तो स्वेट आ जाता है ताकि वो टेम्परेचर मैनेज हो जाए। अगर आप लोग बहुत ज़्यादा ठंडी में हो तो ये सारे थर्मोरेगुलेटरी सिस्टम बॉडी में वार्मथ क्रिएट करते हैं ताकि आपका बॉडी फ्रीज ना हो जाए। बट बच्चों के केस में उनका थर्मोरेगुलेटरी सिस्टम अब तक ठीक से काम नहीं कर रहा है और वो प्रॉपरली डेवलप भी नहीं है। दूसरा चीज, बच्चे का स्किन और स्वेट ग्लैंड्स ये प्रॉपरली डेवलप नहीं है, इसीलिए उनके केस में कई बार ऐसे हो जाता है कि स्वेट जब भी जितना जैसे प्रोड्यूस होना चाहिए उस हिसाब से नहीं हो पाता है और जहाँ से होना चाहिए वो भी नहीं हो पाता, इसलिए कभी एक्सेस स्वेटिंग बच्चों के केस में दिखाई दे सकता है। Next thing, they have a thin skin layer. उनका स्किन लेयर काफ़ी ज़्यादा थिन होता है। जो लोग गर्मी फेस कर रहे हो अपने आसपास, समर केयर फॉर बेबीज़ का वीडियो मैं यहाँ पे लिंक कर रही हूँ, वो आप लोग एक बार देख लेना। तो अभी के लिए बच्चों का स्किन का लेयर बहुत थिन होता है, मतलब उसके नीचे फैट का लेयर बहुत थिक नहीं है। हमारी बॉडी में स्किन के नीचे एक फैट का प्रॉपर लेयर होता है जो आपके बॉडी में टेम्परेचर रेगुलेशन का काम करता है। तो बच्चों के केस में that fat layer is not very strong, इसीलिए बच्चों के केस में आपको, आपको ऑब्जर्व होगा जैसे ही टेम्परेचर चेंज होता है, अगर बहुत ठंडी जगह पे बच्चा है तो बच्चा बहुत जल्दी ठंडा पड़ जाता है, किसी गर्म जगह के कांटेक्ट में या बहुत ज़्यादा वार्मथ में बच्चा है तो बच्चा बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। बट आपको कई बार ऐसे ऑब्जर्व होगा कि बच्चे को बुखार नहीं है, बच्चे का बॉडी टेम्परेचर एकदम नॉर्मल है, हम लोग एसी में बैठे हुए हैं, फिर भी बच्चे का सिर थोड़ा सा वार्मर साइड पे होता है। पहले तो हम लोगों ने ये जान लिया कि बच्चे के बॉडी में टेम्परेचर फ्लक्चुएशन ज़्यादा होता है, 36.5 टू 37.5 इधर बच्चे का टेम्परेचर यूजुअली फ्लक्चुएट होते रहता है।
जब भी जब भी बच्चे का सिर गर्म आप लोग ऑब्जर्व करते हो, प्लीज़ उसको लेके टेंशन मत लेना, because ये बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल है। उसी के साथ बच्चे के हाथ और पाँव वार्म रहना ये भी बहुत ज़्यादा नॉर्मल है। अभी उसकी एग्जैक्ट वजह क्या क्या हो सकती है? पहली और बहुत इंपॉर्टेंट वजह, अगर आप बच्चे को बेयर हेड, मतलब बच्चे के सिर के ऊपर कुछ कवर नहीं है और बच्चा धूप में है, कई बार ऐसे भी आपको ऑब्जर्व होगा, हम लोग धूप में से एसी में आ गए हैं, हम लोग काफ़ी देर धूप में थे, जैसे पंद्रह मिनट बीस मिनट बीच पे थे या सन के अंडर थे, फिर हम लोग एसी में आ गए, फिर भी बच्चे का सिर इतना गर्म क्यों लग रहा है एसी में आने के बाद भी? सी ऐसा नहीं हो सकता कि बच्चे की बॉडी में हीट गया और जैसे ही आप लोग एसी में आ गए हीट जाना बंद हो गया। जो अंदर टेम्परेचर गर्म हो चुका है उसको रिलीज तो होना पड़ेगा, और रिलीज होने की सबसे फेवरेट जगह आपकी बॉडी का इस हेड सरफेस, इसीलिए वो हीट यहाँ से रिलीज होता है, इसीलिए बच्चों का सिर गर्म लग सकता है जब भी आप बच्चे को पीक धूप में या सन में बच्चे को लेके खड़े हो। दूसरा चीज, ओवर लेयरिंग। अगर बच्चे को ओवर लेयरिंग किया हुआ है, दो तीन लेयर डाले हुए हैं जहाँ पे कंफर्टेबल नहीं है बच्चे के लिए, तो फिर वो हीट यहाँ से रिलीज होगा। जैसे बॉडी हॉट हो जाएगा वो यहाँ से रिलीज करेगा। बच्चे को उतने ही लेयर कपड़े पहनाने जितने आप पहनते हो। जैसे आप टू लेयर कपड़े पहनते हो, अंदर एक स्लिप है और ऊपर एक ड्रेस है, बच्चे को भी उतना ही लेयर करना है। बच्चे को टू मच ओवर लेयर्ड करोगे then it's not a good idea. Third thing, अगर बच्चे के आसपास प्लास्टिक बहुत ज़्यादा है, जैसे प्लास्टिक के गद्दी या प्लास्टिक के शीट के ऊपर एक पतला कपड़ा डाल के बच्चा उसके ऊपर सोया हुआ है, तो अगर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, बहुत बार हम लोग बोलते हैं कि cotton clothing is very good because cotton आपके बॉडी के जो टेम्परेचर फ्लक्चुएशन है उसको बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करता है और वो कॉम्प्लीमेंट भी करता है। तो बच्चे के आसपास हमेशा कॉटन की चीज़ें, जैसे कॉटन का गद्दी है, कॉटन का ओढ़न है, कॉटन के कपड़े हैं, ये बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वजह है। फिफ्थ थिंग, एक्साइटमेंट। अगर आपको लगता है कि मेरा बच्चा बहुत एक्साइटेड है, बहुत खुश है, अभी अभी मेरा बच्चा बहुत खेला है, बहुत हंसा है, तो फिर आपको ऑब्जर्व होगा कि बच्चे के सिर पे हाथ रखोगे बोलोगे सिर तो काफ़ी गर्म हो गया है। यस, because बच्चा का जब भी कोई एक्टिविटी करता है तो क्या होता है, बच्चे के बॉडी में हीट जनरेट होता है जो नॉर्मली किसी के भी बॉडी में होता है, और वो हीट यहाँ से रिलीज होता है। So excitement can be one of the reason. Next thing, dehydration. अगर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग पे है तो उसको ऑफन ब्रेस्ट फीडिंग कराओ। अगर आपका बच्चा सॉलिड फूड पे है तो याद रखो कि बच्चे को पानी, नारियल पानी, सूप्स, ऐसी जो चीज़ें होती है जो स्पेशली समर के लिए भी है और वो बच्चे के बॉडी टेम्परेचर को कूल करने का हेल्प करती है। जैसे कूल फूड हम लोग बोलते हैं, वाटरमेलन इज़ वेरी गुड, जो बॉडी को ठंडा करने में हेल्प करता है। सो, ये चीज़ें अगर आप लोग यूज़ करोगे तो बच्चे को उसका बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। कीप बेबीज रूम वेंटिलेटेड, ये भी एक चीज़ आपको ऑब्जर्व होगा, बच्चा जिस किसी पालने में या क्रिब में सोया हुआ है उसके आसपास का एरिया वेंटिलेटेड होना चाहिए। Well ventilated room, preferably comfortable temperature. ये बच्चे का ओवरऑल बॉडी टेम्परेचर थोड़ा सा कंट्रोल में रखता है, जिसमें सिर का टेम्परेचर भी कंट्रोल में रखने में हेल्प होगी। नेक्स्ट थिंग, आपको ध्यान में रखना है कि uh, बच्चे का टेम्परेचर मतलब सिर जब भी वार्म लग रहा है तभी आपको ऑब्जर्व करना है कि क्या बच्चा इक्वली एक्टिव और पीसफुल है जैसे वो पहले था। हाँ, वो इक्वली एक्टिव है, पीसफुल है, तो फिर आपको कंसर्न करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको ऑब्जर्व हो कि बच्चा इक्वली एक्टिव नहीं है, बच्चा इनएक्टिव हो गया है, तो फिर आपको डॉक्टर के पास विजिट करना चाहिए। नेक्स्ट थिंग, अगर आपको ऐसा लगे कि श्रेया हम लोगों ने एनवायरनमेंट कंफर्टेबल कर दिया है, अभी हम लोग काफ़ी देर से एयर कंडीशन में, एयर कंडीशन भी बहुत कूल नहीं है, कंफर्टेबल टेम्परेचर पे है, हम लोगों ने बच्चे का ओवर लेयरिंग भी निकाल दिया है, अगर बहुत ज़रूरत पड़े तो एकदम मतलब ठंडे से थोड़ा गर्म और गर्म से ठंडा, ऐसे वाटर से आप बच्चे को स्पंजिंग कर सकते हो, तो वो इमीडिएटली बच्चे को काम डाउन करने में हेल्प करता है और बच्चे का टेम्परेचर भी कम करने में हेल्प करता है। शायद ये सब करने के बाद भी बच्चे के सिर बहुत ही गर्म लग रहा है और उसके साथ बच्चे का बॉडी टेम्परेचर भी बढ़ने लग गया है, तो फिर आपको एक बार डॉक्टर के पास जाके आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Last but not the least, teething. बच्चे को जब भी टीदिंग हो रहा है, बच्चा बहुत ज़्यादा इरिटेट है, बहुत ज़्यादा चीज़ें खाने की कोशिश कर रहा है, तो फिर आपको ऑब्जर्व होगा कि बच्चे का सिर गर्म लगता है आपको टच करने के बाद, because teething is somewhere related with slightly increased in body temperature. It's not fever. इसलिए हम सिर गर्म है तभी ये नहीं बोल रहे कि बच्चे को फीवर है। सो दैट्स अ पॉसिबिलिटी। तो आपको अगर ऐसा लगता है कि बच्चा बहुत इरिटेटेड है तो बच्चे के टीदिंग आने के आसपास जो भी कंसर्न है उसका वीडियो मैं यहाँ पे लिंक करी हूँ, वो आप लोग एक बार देख लेना। तो ठंडे पानी में कपड़ा डीप करके अगर आप लोग डीप प्रेशर मसाज देते हो गम्स को, तो टीदिंग का पेन काम डाउन हो जाएगा। जैसे टीदिंग का पेन काम डाउन हो जाता है, बच्चे का इरिटेशन काम डाउन हो जाएगा और automatically temperature will slightly come down. Lastly, अभी एक क्वेश्चन बहुत सारे लोगों का रहता है कि श्रेया सिर गर्म है तो ये नॉर्मल है, आपने बता दिया बच्चा नॉर्मल है, खेल रहा है, सिर्फ सिर गर्म है तो इट्स ओके, राइट। बट ये स्वेटिंग का फंडा क्या है? All of you do lot of workout. सबसे पहला जगह बताओ जहां से आपको स्वेट होता है।
एग्जैक्टली सेम चीज़ बच्चे के साथ होता है। तो बच्चे का सिर गर्म तो है ही, उसके साथ वो हीट मैनेज करने के लिए बच्चे का जो भी अंडर डेवलप स्वेट सिस्टम है, थर्मोरेगुलेटरी सिस्टम है, सिस्टम यूज करके बच्चे का बॉडी स्वेट तैयार करने लग जाता है। तो उसकी वजह से बच्चे के हेड का जो टेम्परेचर है वो कम होने में हेल्प होता है। सो जो स्वेट क्यों हो रहा है, स्वेट ये मैनेजमेंट सिस्टम है आपके बॉडी के थर्मोरेगुलेटरी ऑपरेशंस का, ताकि बच्चे के सिर का टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाए। सो इट्स पॉजिटिव. अगर बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है तो सिर्फ चेक करना कि बच्चे के सिर के नीचे जो भी लेयर है वो प्योर कॉटन का होना चाहिए। लास्टली, अगर किसी स्पेसिफिक क्रिब में, पालने में बच्चा स्पेसिफिक पोजीशन में बहुत ज़्यादा देर सोया हुआ है, जहाँ पे क्रिब या पालना कवर्ड है और आपको ऐसा लगता है ना रहने दो ना, बच्चा बहुत अच्छे से सोया हुआ है, बहुत पीसफुली सोया हुआ है, क्यों बच्चे को डिस्टर्ब करना, और आपको सडनली ऑब्जर्व होगा बच्चा जब भी उठता है तभी एकदम गीला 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 हो चुका है, या मिडनाइट आपने सडनली बच्चे को देखा तभी बच्चा गीला गीला हो चुका है, तो ये भी एक वजह हो सकती है। स्पेसिफिक पोजीशन में जब बच्चा जब भी लॉन्गर टाइम के लिए सोता है तो ब्लड सर्कुलेशन अगर उस जगह पे ज़्यादा हो रहा है तो उस टाइम पीरियड के लिए आपको ऑब्जर्व हो सकता है कि सिर का एरिया थोड़ा सा गर्म है। उसके लिए रेमेडी बहुत सिंपल है, बच्चे को लो, थोड़ी देर के लिए पोजीशन चेंज करो, घुमाओ and temperature will come down to normal. Because सुलाने का पोजीशन तो हम लोग करने ही वाले हैं। एक बार आपने उठा लिया, फिर थोड़ी देर घुमाओ, ज़्यादा देर के लिए वापस एकदम वार्म टेम्परेचर में इमीडिएटली बच्चे को मत सुलाओ।
Thank you so much all of you for watching this particular video. Baby care का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि बच्चों के केस में क्या नॉर्मल है वो जानो, क्या नॉर्मल नहीं है वो जानो। तो यही सवाल का जवाब हम लोग ने आज दिया। मायरा के पापा Kunal, mamma Prerna and Myra, all three of you thank you so much. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक करना और कमेंट करके आपको बताना क्या बच्चे का सिर गर्म है, इसके लिए आपका टेंशन थोड़ा कम हुआ। Let's say bye.